दोस्तों, इस video में हम kinemaster की कैप्चर सेटिंग्स के बारे में जानेंगे, ये कैसे काम करती हैं। इसके बाद हम प्रोजेक्ट सेटिंग्स के बारे में जानेंगे, ये क्या-क्या होती हैं, इनमें आप कैसे काम कर सकते हैं और आपके वीडियो को और खूबसूरत कैसे बना सकते हैं, ये हम जानेंगे। दोस्तों, इसके बाद हम जानेंगे कि kinemaster में जो वाटरमार्क होता है, इस लोगों को कैसे हटाया जाता है और इस लोगों को यदि आपको फ्री में हटाना हो तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, ये हम video में ही कहीं देख पाएंगे। और उसके बाद सबसे आखिरी में हम देखेंगे kinemaster की एक्सपोर्ट सेटिंग। इसमें जब आपका वीडियो कंप्लीट हो जाता है और आप उसे एक्सपोर्ट करते हैं, इन सेटिंग्स को हम समझेंगे। चलिए अब video को घंटा बजा के स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये वाली जो बटन दी हुई है, इससे आप कैप्चर एंड सेव कर सकते हैं। ये देखिए, ये जो फ्रेम है इस वक्त आपको यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, ये आपके गैलरी में जाके स्टोर हो गया है। हम इस पे जाते हैं। यदि आपको क्लिप के रूप में इसको कैप्चर करना है तो यहाँ पर देखिए, ये इसने क्लिप बना दी है और यहाँ पर ऐड कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। यदि आप लेयर के रूप में चाहते हैं, इसे दबाइए और capture and add as a layer कर दीजिए। ये देखिए, ये यहाँ पर लेयर इसने बना दी है। आप इसको जो भी बड़ा छोटा करना चाहें कर सकते हैं। इन सब फंक्शंस के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है। इसे हम करते हैं डिलीट। दोस्तों, यदि आप आपके प्रोजेक्ट की कुछ सेटिंग को चेंज करना चाहते हैं तो इस गियर आइकॉन को दबाइए। देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोजेक्ट मास्टर वॉल्यूम। इससे आप पूरे प्रोजेक्ट के वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है ऑडियो फेड इन। इससे आप यदि आपके साउंड को धीमे धीमे शुरू करना चाहते हैं तो इसको दबाइए। ये देखिए, यदि आप धीमे धीमे एंड करना चाहते हैं इसको दबा दीजिए। इससे आपका प्रोजेक्ट का साउंड धीमे धीमे कम होगा और वो एंड हो जाएगा। इसी प्रकार से ये वीडियो है। यदि आप फेड इन चाहते हैं, मतलब ब्लैक बैकग्राउंड से आपका वीडियो चालू हो, तो इसको दबा दीजिए। यहाँ से उसकी टाइमिंग को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट ये टू सेकेंड रहती है और इस वाले से आपका वीडियो फेड आउट होगा, मतलब कि ब्लैक हो जाएगा वीडियो के एंड में। देखिए, अभी हम वीडियो फेड इन को देखते हैं। इसे हम लाते हैं शुरू में। ये देखिए, वीडियो फेड इन से ऐसा दिखता है। हम जाते हैं एंड में और वीडियो फेड आउट से ऐसा दिखता है।
हम जाते हैं एडिटिंग पे। यहाँ पर आप सबसे ऊपर देख रहे हैं डिफ़ॉल्ट फ़ोटो ड्यूरेशन, ये साढ़े चार सेकंड है, इससे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ़ोटो डिस्प्ले मोड है, fit and screen, fill screen, auto, आप जो भी रखना चाहें। और यहाँ है डिफ़ॉल्ट ट्रांजिशन ड्यूरेशन, ये डेढ़ सेकंड का है, इसे भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों, ये kinemaster का वाटरमार्क है। जब भी आप kinemaster में कोई वीडियो एक्सपोर्ट करते हैं तो ये वाटरमार्क आपको दिखाई देगा। यदि आप इसको हटाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको kinemaster को पे करना होगा और पे करने के बाद आपका वाटरमार्क हट जाएगा और आप जो एसेट्स हैं उनको फ्री में यूज़ कर सकते हैं जितना भी आप चाहें। लेकिन दोस्तों, एक बात याद रखिएगा कि यदि आप kinemaster को पे करते हैं तो जैसे ही आपकी डेट आएगी तत्काल आपके अकाउंट में से पैसे कट जाएंगे। kinemaster आपको कोई भी मैसेज या ओटीपी नहीं भेजता है और डायरेक्ट आपके अकाउंट में से पैसे काट लेता है। ऐसा मेरे साथ हुआ था, इसलिए आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, यदि आप kinemaster का नो वाटरमार्क वर्जन यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको गूगल में जाके kinemaster no watermark app लिखना होगा और आपके सामने बहुत सारी वेबसाइट खुल जाएंगी, उसमें से आप ऐसी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा करना आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है। दोस्तों, kinemaster में जब आपका वीडियो कंप्लीट हो जाए तो आप इस बटन को दबा के अपने वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद ऐसा आएगा। यहाँ पर आप आपके वीडियो का resolution, frame rate, bit rate वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं और सेव एज वीडियो पर दबाकर आपके वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देगा और आपका वीडियो थोड़ी देर में यहाँ पर आ जाएगा बनके। इसके बाद आप जहाँ भी चाहें, चाहे YouTube पर या दूसरे किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। मिलते हैं एक नए video में। Thank you so much.